श्री मेरे बड़े भाई श्री Rahul Gandhi जी, श्री के सी वेणुगोपाल जी, श्री Bhupinder Singh Hooda जी, श्री उदयभान जी, कुमारी शैलजा जी, यहाँ के सभी Congress के उम्मीदवार अशोक अरोड़ा जी, पास में मेवा सिंह जी भी उम्मीदवार हैं, मनदीप छट्टा जी भी, और मंच पर आसीन सभी Congress के नेतागण, पदाधिकारीगण, Congress के कार्यकर्तागण, आप सबका इस सभा में बहुत बहुत स्वागत है। हुड्डा जी ने कहा ये कुरुक्षेत्र है, धर्म क्षेत्र है। यहाँ से दुनिया में सब धर्मों के बीच हमारे धर्म का संदेश यहीं से उभरा, यहीं से उठा। यहीं पे पांच पांडवों ने कौरवों की सैकड़ों की सेना को शिकस्त दिया। मैं यहाँ आसपास साधना करने आती थी, ग्यारह दिन की साधना होती थी। यहीं से कुछ पैंतालीस मिनट दूर होगा, आधा घंटा दूर होगा, और गुरुजी का प्रवचन सुनना था। हर शाम को मौन साधना थी, तो ग्यारह दिन हम मौन रहते थे। कई बार मैं आई और गुरुजी प्रवचन में हमेशा ये कहते थे कि ये जो धरती है ये पवित्र धरती है, इस धरती ने हमें दिखाया है कि न्याय और अन्याय के बीच में क्या फर्क है, सच्चाई और असत्य, सत्य और असत्य के बीच में क्या फर्क है, इस धरती ने हमें दिखाया है। वो कहते थे कि अगर सच्चाई के लिए लड़ रहे हो, बेशक अकेले लड़ो, बेशक तुम्हारे सामने सैकड़ों की सेना हो, हजारों की सेना हो, खड़े रहो, मजबूत रहो, दृढ़ रहो, निडर रहो, तो जीत हासिल ही होगी। आज Haryana की जनता की क्या लड़ाई है? यही लड़ाई है। सदियों बाद आज हम वहीं पे हैं जहां उस समय थे। आज आप सत्य और असत्य की लड़ाई लड़ रहे हो, न्याय और अन्याय की लड़ाई लड़ रहे हो, और आप न्याय की तरफ खड़े हो, सच्चाई की तरफ खड़े हो। आपकी सच्चाई क्या है, आपका सत्य क्या है? मेरी बहनें बैठी हैं, क्या सत्य है आपका? आज महंगाई से जूझ रही हैं आप। गैस सिलेंडर बारह सौ का है, दो तीन दिनों में श्राद्ध खत्म होंगे, नवरात्रि शुरू होगी, त्योहार का समय है, दिल में खुशी भी है, घबराहट भी है। मेहमान आएंगे, लिपाई पुताई करानी है, घर को सजाना है, मेहमानों के लिए खाना पकाना है, त्योहार मनाना है, पैसे कहां से आएंगे? खरीदोगी कैसे? दुकान जाओगी, आधी चीजें खरीदोगी, आधी खाली खाली हाथ आप वापस आ जाओगी। घबराहट है। जब कोई बीमार पड़ता है, बच्चा बीमार पड़ता है, बच्चे की फीस भरनी पड़ती है, घबराती हो। मेरे किसान भाई बैठे हैं, खेती में मेहनत करते हैं, दिन रात खून पसीना देते हैं इस देश के लिए, इस देश के अन्नदाता हैं आप। अपने बेटों को आप सरहद पे भेजते हैं हमारी सुरक्षा करने के लिए, देश की सुरक्षा के लिए। आज आपकी सच्चाई क्या है? ये सरकार सिर्फ काले कानून लाती है। यहीं पिपली में लाठी किस पे चलाई इन्होंने? देशद्रोही किसको कहा? आतंकवादी किसको कहा? हमारे देश के किसानों को, आपको। भूलिए मत कि आपकी सच्चाई आज जो है, इसमें बहुत बड़ा श्रेय इस दस साल की भाजपा की सरकार में ने, ने लिया है। इनका श्रेय है इसमें। ये सच्चाई कि आप किसानी से, खेती से आज कमा नहीं पा रहे हैं, आपको msp नहीं मिलता है। बड़े-बड़े मंचों पे ऐलान करते हैं, msp दे रहे हैं, और ऐसी स-, ऐसी फसलों पे देते हैं जो आप उगा ही नहीं रहे हैं। तो आपके आगे आपका भविष्य क्या है? नौजवानों का Haryana में आज भविष्य क्या है? बेरोजगारी ही दिख रही है, अंधकार ही दिख रहा है। जहां रोजगार पैदा करना था वहां अग्निवीर की स्कीम ले आए। आप जाइए सरहद पे, शहीद भी हो जाइए, आपके परिवार को पेंशन नहीं मिलेगा। और चार सालों की आप सेना में आप भर्ती करेंगे, उसके बाद आप घर आएंगे, फिर से बेरोजगार हो जाएंगे। ये मिल रहा है आपको अपनी शहादत के लिए, अपनी मेहनत के लिए, अपने देश के प्रति अपनी देशभक्ति के लिए। मोदी जी की पूरी सरकार और इस प्रदेश की सरकार सिर्फ बड़े-बड़े उद्योगपतियों के लिए चल रही है। अडानी जी, अंबानी जी के लिए सब कुछ हासिल कर सकते हैं, सब कुछ उनके लिए है। उनके कर्ज माफ होते हैं, उनके उद्योग बढ़ाए जाते हैं। आप मेहनत करते हैं, दिन रात पसीना खून बहाते हैं, लेकिन आपकी कोई सुनवाई तक नहीं है। ये पहलवानों का प्रदेश है, किसानों का प्रदेश है, खिलाड़ियों का प्रदेश है, जवानों का प्रदेश है। आपने पाला पोसा है।
जवानों को, खिलाड़ियों को। आज देखिए हमारे ओलंपिक के खिलाड़ियों के साथ क्या बर्ताव होता है। मैं गई थी उस आंदोलन में, आंदोलन क्या बेचारी लड़कियां सड़क पे बैठी थी कि हमारे साथ न्याय होना चाहिए। मैं गई मिलने और उन बहनों ने मुझे क्या बताया, बहनें सुनिए, उन्होंने कहा दीदी हम ओलंपिक का मेडल लाए थे, मोदी जी ने हमें घर बुलाया, हमें चाय पिलाई, फिर हमारी साथी, हमारे साथियों के साथ इतना बड़ा अन्याय होता है। हमने सोचा कि अगर हम सड़क पर आकर बैठ जाएंगे, हम न्याय मांगेंगे तो मोदी जी हमारी सुनवाई करेंगे, हम आवाज उठाएंगे, ओलंपिक के मेडलिस्ट हैं तो हमारी आवाज वो सुनेंगे। रो रही थी, कहा दीदी हमारे पास, हमारे लिए पांच मिनट का समय नहीं था। मोदी जी का घर मालूम है कितनी दूर है उनके आंदोलन स्थल से? उनके आंदोलन स्थल से मात्र दस मिनट दूर है। गाड़ी में बैठते दस मिनट में पहुंच जाते। अरे उनको घर बुला लेते, जैसे जब मेडल लाए थे तब बुलाया था। लेकिन कुछ नहीं किया मोदी जी ने, कुछ नहीं किया। ये लड़कियां रोती रहीं, आज लड़ रही हैं, न्याय के लिए लड़ रही हैं। Congress पार्टी की उम्मीदवार बनी है विनेश, हिम्मत वाली लड़की है, वो हिम-, Haryana की पहचान है। मैं उसको देखती हूं, मैं Haryana की हर लड़की को देखती हूं, जब भी उसको देखती हूं मुझे गर्व होता है। वो जब आई हमसे मिलने, उन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे शान चाहिए, शोहरत चाहिए, सत्ता चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर मेरी राजनीति में आने से मेरे आंदोलन को मजबूती मिलेगी, अगर Haryana की मेरी बहनों को न्याय मिलेगा, तभी मैं राजनीति में आऊंगी, मैं उनके लिए लड़ूंगी। ये है आपकी भावना। तो मैं ज्यादा लंबा नहीं बोलना चाहती। मेरे भाई मजाक कर रहे थे अभी, मेरे से कह रहे थे तुम कम से कम पैंतालीस मिनट के लिए बोलती हो, उससे कम नहीं बोलती। <laughs> तो मैं थोड़ा कम बोलूंगी, <laughs> ज्यादा लंबा नहीं बोलना चाहती। बस ये कहना चाहती हूं कि देखिए, आप में सब कुछ है, हिम्मत है, शक्ति है, वीरता है, देश को दिखाया है और सदियों से आपने देश को दिया है, अपना पसीना, अपना खून, अन्न, सब कुछ दिया है। आज अपने लिए हक मांगो, अपना अधिकार मांगो। ये आपका अधिकार है, आपका हक है कि आपके लिए जो सरकार बने वो आपके लिए नीतियां बनाए।
कि जो नेता आपके सामने आए सर झुका के आए, घमंड करके ना आए, छप्पन इंच की छाती वाली बातें ना करे, ये बात करे कि तुम ही मेरे भगवान हो, कि ये पब्लिक है जिसने मुझे बनाया है, और क्योंकि इस पब्लिक ने बनाया है इसलिए मेरा दायित्व है, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं इस पब्लिक, यहाँ के किसानों को, यहाँ के मजदूरों को, यहाँ की महिलाओं को, यहाँ के नौजवानों को आगे बढ़ाऊं, उनका विकास कराऊं। और आप में बहुत विवेक भी है, आप पहचान जाते हैं हर चीज। आप आज पहचान रहे होंगे कि भाजपा के नेताओं ने क्या-क्या कहा और क्या करके दिखाया। अभी भैया और मैं कुछ परिवारों से मिले, वो जो फैमिली आईडी है उसके बारे में वो बता रहे थे कि फैमिली की आईडी बनानी होती है, उसमें हर परिवार के सदस्य की आमदनी, चाहे सत्रह अठारह हो परिवार के सदस्य, चाहे अलग-अलग परिवार के यूनिट ना हो, मतलब एक भाई उसकी बीवी उसके बच्चे, दूसरा भाई उसकी बीवी उसके बच्चे, सबकी आमदनी जोड़ के सरकार क्या कर रही है, आपको सरकारी स्कीम से निकालने का काम कर रही है। मतलब वो बता रहे थे कि दीदी हमारी सदस्य चार सदस्य हैं, हमारा ये नया पहचान पत्र इन्होंने बना दिया, अब कहते हैं कि तुम्हारा बच्चा सरकारी स्कूल में नहीं जा सकता क्योंकि तुम्हारी आमदनी बहुत बढ़ गई है। इसी तरह से सबकी आमदनी जोड़ के जो किसान की सुविधाएँ हैं, जो मजदूरों की सुविधाएँ हैं, सब बंद हो रही हैं। ये सारा काम जो हो रहा है सिर्फ बड़े-बड़े उद्योगपतियों की भलाई के लिए हो रहा है, आपके लिए नहीं हो रहा है। आप आंखें खोलो, पहचानो कि सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है, कौन आठ हजार किलोमीटर इस देश में चलता है इस देश को एक रखने के लिए, और कौन आठ हजार किलोमीटर दूर दुनिया के हर देश में भ्रमण करता है, लेकिन आपकी समस्याओं को सुनने के लिए, आपके किसानों से मिलने के लिए पांच मिनट नहीं निकालता। पहचान लीजिए कि आज जो आपकी सच्चाई है उसको आप ही बदल सकते हैं। आपका अधिकार है, आपका हक है, और इस संविधान ने आपको ये शक्ति दी है। ये जो गीता में बातें लिखी हैं सत्य और सत-, असत्य के बारे में, सत्यमेव जयते हमारे संविधान में भी लिखी हैं। समानता की बात, अधिकार की बात, हक की बात, न्याय की बात हमारे संविधान में लिखी है। आपको अधिकार दिया है, आपको वोट दिया है। आप सोच समझकर पूरे विवेक से इस वोट का इस्तेमाल करिए।
एकजुट होकर करिए, किसी के बहकावे में मत आइए। ये वोट आपके लिए होना चाहिए, आपके बच्चों के भविष्य के लिए। माताएं बैठी हैं यहाँ, बहनें बैठी हैं, आपके बच्चों के भविष्य को मजबूत बनाने के लिए, आपकी खेती को मजबूत बनाने के लिए, ये जो नौजवान आप सरहद के पे भेजते हैं इनके पेंशन के लिए होना चाहिए। आप अपने वोट को इस ऐसा इस्तेमाल करिए कि पूरे देश भर में गूंज उठे कि Haryana की जनता ऊब चुकी है, अब एक लहर आ रही है। Congress की लहर तो है, लेकिन आपके सम्मान की लहर भी है। आपका जो निरादर किया है इस भाजपा की 10 सालों की सरकार ने, आप उनसे न्याय लीजिए, आप Congress की सरकार बनाइए ताकि आपका भविष्य बदले। आपको यही चीजें कहनी थी। अब मैं अपना भाषण समाप्त करती हूँ। बड़े भाई अपना भाषण देंगे, आप सब ध्यान से सुने, इसके लिए मैं आपकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। और, और नवरात्रि के लिए, दशहरे के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हम सबकी तरफ से। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी, आपने गीता के बारे में बताया, कर्म करने के लिए बहुत अच्छा संदेश आपका। अब मैं अनुरोध करूंगा, हम सब के नेता, देश के, देश की आवाज श्री Rahul Gandhi जी से कि वो भी अपना संदेश दें। उससे पहले मेवा सिंह जी, मनदीप जी, आप राहुल जी से मिलने।
आप भी।
Rahul Gandhi जिंदाबाद,
Rahul Gandhi जिंदाबाद। और थानेसर हल्का के प्रत्याशी श्री अशोक अरोड़ा जी, मनदीप जी पे Congress party, Congress party, Shri Rahul Gandhi.
KC, KC Venugopal ji, Priyanka ji, Uday Bhan ji, Bhupinder Singh Hooda ji, Kumari Selja ji, stage पे Congress पार्टी के सीनियर नेता, हमारे प्यारे कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। मूड कैसा है आपका? अच्छा है?
कुछ दिन पहले मैंने पार्लियामेंट में भाषण दिया। महाभारत के बारे में, कुरुक्षेत्र के बारे में, और वहां मैंने कहा कि महाभारत के युद्ध में कौरवों ने अभिमन्यु को चक्रव्यूह में घेर के मारा था। और जब मैं उस भाषण का का रिसर्च कर रहा था तो मैंने चक्रव्यूह के बारे में इंटरनेट पे थोड़ी रिसर्च की और पता लगा कि चक्रव्यूह का दूसरा नाम पद्मव्यूह होता है। और यह भी पता लगा कि चक्रव्यूह में महाभारत में हजारों सैनिक थे, मगर चक्रव्यूह को छह लोग चलाते हैं। शेप उसकी कमल जैसी होती है, जो हमारे BJP का जो, जैसे ये Congress का है अभय मुद्रा, ये देखो, डरो मत, ये आपको हर धर्म में दिखाई देगा। यहां हमारे सामने गुरुद्वारा है, गुरु नानक जी की फोटो देखेंगे, आज इंटरनेट पे जाना, गूगल सर्च करना, गुरु नानक जी की फोटो देखोगे तो आपको वो ऐसे अभय मुद्रा आपको दिखाई देगा। शिव जी की फोटो, बुद्ध भगवान की फोटो, महावीर, सबकी फोटो में आपको ये अभय मुद्रा, डरो मत, घबराना नहीं है, ये आपको दिखाई देगा। तो ये पद्मव्यूह जो कमल का चिन्ह है, इसी शेप में महाभारत में चक्रव्यूह बनाया गया और इससे अभिमन्यु को मारा गया, उसकी हत्या की गई। छह लोग थे। और मैं सोच रहा था, अजीब सी बात है, उस टाइम भी चक्रव्यूह लगा, वो भी कमल के शेप में था, उसका चिन्ह भी कमल था, और आज भी हिंदुस्तान में चक्रव्यूह लगा हुआ है, उसको भी छह लोग चलाते हैं, उसका भी चिन्ह कमल का निशान है। और जैसे मैंने ये बोला, BJP के लोगों को पता लगा भाई सच बोल गया, सब खड़े हो गए। कैसे बोला? मोदी जी तीन चार बार खड़े हुए, मगर ये सच्चाई है। कुछ दिन पहले मैं अमेरिका गया, वहां पे Haryana के युवाओं से मिला, 20-25 युवा छोटे से कमरे में रहते हैं, यहां से भाग के गए, 35 लाख रुपए से 50 लाख रुपए लगे, किसी ने जमीन बेची, किसी ने कर्जा लिया 2% महीने का साहूकार से, बैंक से पैसा नहीं लिया, बैंक नहीं दे सकता उसको पैसा, बैंक तो अदानी को देता है। भागे यहां से इस्तानबुल गए, इस्तानबुल से कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, पूरी दुनिया देखी, साउथ अमेरिका, सुरीनाम, नाव में गए, नाव डूबी, अपने दोस्तों को मरते हुए देखा। उसके बाद माफिया के लोगों ने उनको लूटा, पनामा के जंगलों में से निकले, पहाड़ों में से निकले, वहां अगर कोई कमजोर निकला, माफिया वालों ने उनको गोली मार दी। वीडियो दिखाया उन्होंने मुझे, कहा कि भैया ये वीडियो अपने वीडियो पर मत डाल देना, हमने नहीं डाला, मगर उनकी सच्चाई है। समुद्र में से निकले, आंधी तूफान, पहाड़ों में, जंगलों में से निकले, अमेरिका गए। मैंने उनसे पूछा कि भैया आपने 30-35 लाख 50 लाख रुपए लगाए, इससे आपने Haryana बिजनेस क्यों नहीं खोला? छोटा सा बिजनेस खोल देते, अमेरिका जाने की क्या जरूरत? कहते हैं राहुल जी Haryana में हमारे लिए कुछ नहीं बचा, Haryana में छोटा बिजनेस नहीं चल सकता, मिडिल साइज बिजनेस नहीं चल सकता। Haryana में अगर युवा रोजगार चाहे नहीं पा सकता है। <coughs> उसके लिए एक ही रास्ता है, अमेरिका। उधर नरेंद्र मोदी जी के दोस्त ट्रंप साहब, वो भी रास्ता बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। मोदी जी गले लग के, गले लगते हैं उनसे और उनका भाषण सुनोगे तो कहते हैं, मैं किसी को अमेरिका में अंदर नहीं आने दूंगा। मतलब Haryana के लोग यहां से जान बचाकर जा रहे हैं और वहां नरेंद्र मोदी का दोस्त कह रहा है, जिससे वो गले लगते हैं, कह रहा है मैं इनको अंदर आने नहीं दूंगा। ठीक है, खेती का रास्ता बंद कर दिया, स्मॉल मीडियम बिजनेस का रास्ता बंद कर दिया। पहले पब्लिक सेक्टर हुआ करता था, वो बंद कर दिया, सारे के सारे यूनिट्स प्राइवेटाइज कर दिए। <coughs> कोई अदानी को दिया, कोई अंबानी को दिया। <coughs> आप लोग सेना में जा सकते थे। Haryana के लाखों युवा हिंदुस्तान की आर्मी में, एयरफोर्स में, ठीक है भैया, नेवी में गए। नरेंद्र मोदी जी नई योजना लाए, अग्निवीर योजना। अग्निवीर योजना का एक ही लक्ष्य है, हिंदुस्तान के जवान को जो पेंशन मिलती थी, जो कैंटीन मिलती थी, जेब में जो पैसा जाता था, उसका छीनने का लक्ष्य। दो तरीके के जवान बना दिए, एक जिसको पेंशन मिलेगी, शहीद का दर्जा मिलेगा, कैंटीन मिलेगी, सब कुछ फैसिलिटी मिलेगी, और दूसरा जिसको कहा जाएगा भैया आपको ना ट्रेनिंग देंगे, ना पेंशन देंगे, ना कैंटीन मिलेगी, ना शहीद का दर्जा मिलेगा, आपको बस ये नाम मिलेगा अग्निवीर, छाती पे लगा दो इसको। क्यों जवानों का पेंशन क्यों छीना गया? जवानों की कैंटीन क्यों छीनी गई? शहीद का दर्जा क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि नरेंद्र मोदी सेना को अदानी के हथियार बेचना चाहता है। आप जाइए, इस भाषण के बाद जाइए, गूगल पे जाइए, अदानी डिफेंस गूगल पे सर्च करिए, उधर आपको एक चमकता हुआ वेबसाइट मिलेगा, उसमें आपको ड्रोन दिखाई देंगे, राइफल, ए के फोर्टी सेवन और अलग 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 तरीके की राइफल दिखेंगी।
इजरायली हथियार दिखेंगे, इजरायली ड्रोन दिखाई देगा, इजरायली राइफल दिखेगी, इजरायली कारतूस दिखेंगे। अदानी नहीं बनाता उनको, अदानी कुछ नहीं बनाता है, इजराइल की कंपनी बनाती है, अदानी उसको थोड़ा अपनी फैक्ट्री में जोड़ने का काम करता है। टेक्नोलॉजी इजराइल की, हथियार इजराइल का, ड्रोन इजराइल का, लेबल ऊपर अदानी का। पैसा जाता है अदानी जी को, सरकार का डिफेंस का बजट का हजारों करोड़ रुपए जाता है, उसमें से उनके जो मित्र हैं, जो प्रधानमंत्री जी हैं, उनकी पार्टी को पूरी सपोर्ट मिलती है। मीडिया में अदानी जी 24 घंटा एनडीटीवी पे, बाकी चैनलों पे अंबानी जी, नरेंद्र मोदी जी का चेहरा दिखाते रहते हैं। आपने देखा होगा पिछले चुनाव में चुनाव चल रहा था, हमने जाति जनगणना की बात की, हमने रिजर्वेशन को 50% से ज्यादा बढ़ाने की बात की, हमने किसानों कर्जा माफी की बात की। नरेंद्र मोदी जी देश को बांटने की बात करते हैं। हिंदू कहीं हिंदू मुस्लिम की बात करेंगे, कहीं किसानों को आतंकवादी बुलाएंगे, और युद्ध के बीच में ऐसे भाषण में नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, भाइयों और बहनों, मैं बायोलॉजिकल नहीं हूं, मैं बायोलॉजिकल नहीं हूं, बाकी सब लोग बायोलॉजिकल हैं, नरेंद्र मोदी बायोलॉजिकल नहीं है। मेरा, मेरा डायरेक्ट ऊपर भगवान से कम्युनिकेशन है, सीधा ऊपर। अब भगवान जी मुझे ऑर्डर देते हैं और मैं लागू कर देता हूं, मुझे पता भी नहीं लगता, ऊपर से ऑर्डर आता है, मुझे तो भगवान ने भेजा है, मैं बस वो जो कहते हैं करता हूं। कुछ साल पहले मैं आसाम में मंदिर में गया, वहां पे पंडित, पंडित जी से बात हुई, उन्होंने कहा राहुल तुम जिस चीज में भी भगवान को देखना चाहते हो, जहां भी भगवान को देखना चाहते हो, आप भगवान को देख सकते हो। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। दिल के अंदर आपको भगवान मिल जाएंगे, आसमान में आपको भगवान मिल जाएंगे, मंदिर में मिल जाएंगे, धरती पे मिल जाएंगे। जहां भी आप भगवान ढूंढना चाहते हो आपको भगवान मिल जाएंगे। तो मैंने सोचा भाई ये नरेंद्र मोदी जी के भगवान अजीब से हैं, ये 24 घंटा नरेंद्र मोदी जी से अरबपतियों की मदद करवाने में काम मदद करवाते हैं। तो फिर बात समझ आई, नरेंद्र मोदी जी के भगवान अदानी हैं। सीधी सी बात है, जो अदानी जी उनको कहते हैं वो नरेंद्र मोदी करते हैं। अदानी कहते हैं भैया मुझे बंबई का एयरपोर्ट चाहिए, एक फोन लगता है, नरेंद्र मोदी जी कहते हैं हाँ जी भैया, सीबीआई भेजो, ईडी भेजो, जिसका एयरपोर्ट है उसको परे करो, अदानी को एयरपोर्ट दो। हिमाचल प्रदेश के सेब का बिजनेस चाहिए, कश्मीर का सेब का अखरोट का बिजनेस चाहिए, वो अदानी जी को मिल जाएगा। किसी किसान की जमीन चाहिए, हजारों एकड़ जमीन आप खरीदते हो, अदानी जी जमीन नहीं खरीदता, वो बस कहता है भैया ये मुझे अच्छी लगी है, नरेंद्र मोदी जी वो उसको जमीन पकड़ा देते हैं। हम जमीन अधिकरण बिल लाए, पहला काम नरेंद्र मोदी जी ने उस बिल को खत्म करा। पार्लियामेंट में हम लड़ गए, हर स्टेट में उन्होंने जमीन अधिकरण बिल को कमजोर किया। फिर वो काले कानून लाए किसानों के, तीन कानून। क्यों? आपके जेब में से पैसा निकालने के कानून थे। अग्निवीर आपके जेब में से पैसा निकालने का की योजना है। लक्ष्य यही है कि आपके जेब में से पैसा निकले और 20-25 अरबपतियों के जेब में जाए। नोटबंदी यही था, गलत जीएसटी यही है। 16 लाख करोड़ रुपए नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान के 25 अरबपतियों का कर्जा माफ किया, 16 लाख करोड़ रुपए। और यह काम करने के लिए जैसे महाभारत में चक्रव्यूह लगा था, वैसा ही चक्रव्यूह नरेंद्र मोदी जी ने आज हिंदुस्तान पे लगा रखा है। छह लोग उस चक्रव्यूह को चलाते हैं, नरेंद्र मोदी, अमित शाह, अदानी, अंबानी, डोभाल, मोहन भागवत, इन्होंने ये लगा रखा है, ये चलाते हैं। और इस चक्रव्यूह का लक्ष्य है कि हिंदुस्तान के गरीब लोगों का पैसा सीधा का सीधा खींचकर 20-25 लोगों के हाथ में चला जाए। आप अपने बच्चों को कॉलेज भेजो, पहले सरकारी कॉलेजेस होती थी, सरकारी यूनिवर्सिटीज होती थी, कम से कम पैसे में आपके बच्चे जाते थे। आजकल लाखों रुपए लगते हैं। अस्पताल में जाओ, वही 20-25 लोगों के अस्पताल हैं। दिल का दौरा हुआ, ले लाखों रुपए, लाखों रुपए दो। किडनी की बीमारी हुई, ले लाखों रुपए दो। अस्पताल में, अस्पतालों से आपका पैसा लूटा जाता है, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल्स में से आपका पैसा लिया जाता है। महंगाई, जो भी आप खरीदते हो वो पच्चीस, बीस, पच्चीस अरबपतियों को जाता रहता है। कोल्ड ड्रिंक पियोगे वो भी उनको जाएगा, टेलीफोन चलाओगे वो भी उनको जाएगा। ऐसा हिंदुस्तान बना रखा है। और हमारे काम देखो, Congress पार्टी के काम देखो, जमीन अधिकरण बिल, किसको फायदा हुआ? अरबपतियों को फायदा हुआ, किसानों को फायदा हुआ? मनरेगा, भोजन का अधिकार, भट्टा परसोल। हमारा लक्ष्य है कि अगर अरबपतियों का कर्जा माफ हो तो फिर किसानों का भी कर्जा माफ हो, मजदूरों का भी कर्जा माफ हो, गरीबों का भी कर्जा माफ हो। हम न्याय चाहते हैं। हमारा कहना है कि ठीक है भैया, अगर उनका करना है तो फिर इनका भी करो, अगर इनका नहीं कर रहे हो फिर उनका नहीं करो। न्याय होना चाहिए। हम ये भी नहीं कह रहे हैं कि उनको फायदा नहीं मिलना चाहिए, फायदा सबको मिलना चाहिए, रिस्पेक्ट सबकी होनी चाहिए, और जो मेहनत करता है उसको उसमें उसकी मेहनत का फल मिलना चाहिए। Haryana में उदाहरण देता हूं, किसान 24 घंटा काम करता है मगर आपको सही दाम नहीं मिलता, msp नहीं मिलती। धान के किसानों को आज धान का पैसा नहीं दिया जा रहा है। जाके पूछ लीजिए। और मैं आपको गारंटी करके कह रहा हूं, Haryana के किसानों को कह रहा हूं कि हमारा पहला काम होगा, ये जो आपका धान का पैसा है हम आपके जेब में डाल देंगे, आपके बैंक अकाउंट में डाल देंगे। और फिर गारंटीड msp Haryana के किसानों को देंगे। दो लाख सरकारी नौकरियां हैं, Haryana की सरकार ने उनको खाली रखा है, वो आपका हक है। वो दो लाख नौकरियां हम Haryana के युवाओं को देंगे, हर जात के युवा को मिलेगी, सबको समानता के साथ, रिस्पेक्ट के साथ दो लाख रोजगार हम देंगे। यहां में, यहां महिलाएं आई हैं, Haryana के महिलाओं के बैंक अकाउंट में हर महीने दो हजार रुपए जाएंगे। नरेंद्र मोदी जी ने कहा था, जब हमारा, हमारी सरकार थी, चार सौ रुपए का सिलेंडर था, तब नरेंद्र मोदी कहते थे चार सौ रुपए का सिलेंडर हो गया है, आज बारह सौ रुपए का सिलेंडर है। नरेंद्र मोदी जी अपने भाषण में यह नहीं कहते कि बारह सौ रुपए का सिलेंडर है। Haryana की सरकार, सरकार आएगी, पांच सौ रुपए का सिलेंडर होगा और जो सात सौ रुपए बचेंगे वो आपके जेब में जाएंगे। तो हम चाहते हैं, आज सुबह प्रियंका ने कहा, हुड्डा जी ने कहा कि इज्जत होनी चाहिए लोगों की, और मैंने अपने भाषण में जोड़ा कि हां, रिस्पेक्ट, इज्जत जरूरी है, मगर उतना ही जरूरी पैसा है। हम रिस्पेक्ट करें, इज्जत दें और जेब में एक रुपया नहीं हो, उसका कोई मतलब नहीं है। तो मेरा लक्ष्य है कि जितना पैसा इन्होंने अरबपतियों को दिया है, Haryana में हम शुरू करेंगे, दिल्ली में सरकार आएगी फिर मजा देखना। जितना पैसा इन्होंने अरबपतियों को दिया है, अदानी को, अंबानी को, उतना पैसा हमारी सरकार हिंदुस्तान के किसानों को, मजदूरों को, गरीबों को देने वाली है। आपके जेब में से पैसा निकलता है बच्चों की शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, पेट्रोल के लिए, डीजल के लिए। प्याज महंगा होता है, आलू महंगा होता है, निकलता और जाता, निकलता जाता है, निकलता जाता है, निकलता जाता है, दूसरी साइड से अंदर नहीं आता है। आपको रोजगार नहीं मिलता, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स बंद कर दिए हैं, सेना का रास्ता बंद कर दिया। हम चाहते हैं कि महंगाई भी कम हो, मगर जैसे अंबानी अदानी के बैंक अकाउंट में पैसा खटाखट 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 जा रहा है, वैसे ही आपके बैंक अकाउंट में पैसा खटाखट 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 आए। और हमें ये ऐसा हिंदुस्तान नहीं चाहिए जहां मतलब 25 लोग ऐश करें, मौज करें, हजारों करोड़ रुपए की शादी मनाएं और हमारे मजदूर, हमारे किसान भूखे मर जाएं। ये हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए, ये हिंदुस्तान हम होने नहीं देंगे। और इसको बदलने के लिए ये जो नरेंद्र मोदी अमित शाह वाला चक्रव्यूह जो है, जिसने आपके सारे रास्ते बंद कर रखे हैं, इस चक्रव्यूह को तोड़ना है। भाषण में मैंने कहा, मोदी जी से कहा, मोदी जी आप गलतफहमी में हो, हिंदुस्तान का युवा अभिमन्यु नहीं है, हिंदुस्तान का युवा अर्जुन है और वो आपके चक्रव्यूह को दो मिनट में तोड़ देगा। आप सबका मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप यहां शाम के समय आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी। और आपको कहना चाहता हूं कि जहां भी मेरी जरूरत हो, जमीन का मामला हो, पार्लियामेंट में जो भी आप मुझसे कहलवाना चाहो, Haryana के बारे में, हिंदुस्तान के बारे में, किसानों के बारे में, जहां भी आपको मेरी जरूरत पड़ेगी मैं वहां हाजिर हो जाऊंगा। आपको सिर्फ ऑर्डर देना है कि राहुल आप ये करो, हम आपसे ये चाहते हैं, आपको पार्लियामेंट ये हमारे लिए ये मुद्दा उठाना है, मैं दो मिनट में आपका मुद्दा उठा लूंगा। आप सबको फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। चुनाव का समय है, मैं कह रहा हूं कि आप Congress पार्टी को वोट दीजिए, हमारे कैंडिडेट्स को समर्थन दीजिए, मगर मैं जानता हूं कि मन आपने बना लिया है, यहां पे Congress पार्टी का तूफान आने जा रहा है, BJP हारने जा रही है। आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।
अब हमारे प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान जी यहाँ पर Rahul Gandhi जी का, Priyanka Gandhi जी का पहुंचने पे धन्यवाद करेंगे। मेरा अनुरोध है चौधरी उदयभान जी से।
लोकसभा में प्रतिपक्ष के नेता पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री Rahul Gandhi जी, हमारे ऑल इंडिया Congress कमेटी के general secretary organisation Shri K C Venugopal ji, हमारी आदरणीय बहन श्री Priyanka Gandhi वढ़ेरा जी, महासचिव अखिल भारतीय Congress कमेटी, हमारे बीच में उपस्थित आदरणीय पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी Bhupinder Singh Hooda जी, हमारी बहन एआईसीसी में जनरल सेक्रेटरी सिरसा से एमपी आदरणीय बहन कुमारी शैलजा जी, हमारे यहाँ से बहुत ही वरिष्ठ नेता जो आपके पार्टी के कैंडिडेट हैं श्री अशोक अरोड़ा जी, भाई मनदीप चट्ठा जी, मेवा सिंह जी, मंच पर बैठे हुए अन्य सभी नेतागण और मेरे सभी सम्मानित बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, माताओं, बहनों, बच्चों, मैं धन्यवाद करना चाहूंगा हरियाणा प्रदेश Congress कमेटी की तरफ से आदरणीय श्री Rahul Gandhi जी का, Priyanka Gandhi जी का, जिस तरह से उन्होंने इस भारतीय जनता पार्टी को बेनकाब करने का किया है, जिस तरह से इनकी सारी नीतियों का पर्दाफाश करने का किया है, आज हरियाणा प्रदेश की जनता आपके मार्गदर्शन में इस सरकार को उखाड़ के फेंकेगी और जो भी इन्होंने किसानों पर अत्याचार किया है, हमारी महिला पहलवानों पर किया है, अर्थव्यवस्था का बंटाधार किया है, तीस बार से ज्यादा जो पर्चे लीक हुए हैं, आज शिक्षा स्वास्थ्य का बंटाधार किया है, इस सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए हरियाणा की जनता तैयार बैठी है और भारी बहुमत के साथ में Congress पार्टी हरियाणा में सरकार बनाएगी और यह सरकार केंद्र में रास्ता खोलेगी आदरणीय श्री Rahul Gandhi जी को प्रधानमंत्री बनने के लिए। इसके बाद महाराष्ट्र में, झारखंड में और दिल्ली और बिहार में Congress की सरकार बनेगी और केंद्र में Rahul Gandhi जी प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। कुरुक्षेत्र।